Hello friends, welcome back to my channel study 24 with Vivek. आप सभी लोगों का हमारे चैनल पर एक बार फिर से स्वागत है। तो जो gk gs की हमारी सीरीज चल रही थी 1000 क्वेश्चन की, उसी सीरीज को इस वीडियो में कंटिन्यू किया जाएगा। और एक क्वेश्चन आपके RRBGROUP D, UPSSSC PET, UP POLICE and UP BDO जैसे एग्जामों में पूछे गए क्वेश्चन हैं। तो जो चैनल पर नया है वो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। तो देरी न करते हुए वीडियो को स्टार्ट करते हैं और देखते हैं क्वेश्चन उनके आगे के। तो नंबर वन देखते हैं क्या है, भारत में पशुओं का सबसे बड़ा मेला कहाँ लगता है? तो भारत में किस राज्य में सबसे ज़्यादा बड़ा पशुओं का मेला लगता है? तो ऑप्शन देखते हैं क्या है। ए है उत्तर प्रदेश एंड बी है मध्य प्रदेश, सी है बिहार एंड डी है पश्चिम बंगाल। तो जिस किसी को भी इसका आंसर पता है कमेंट में जाके इसका आंसर बताए। तो भारत में पशुओं का सबसे बड़ा मेला कहाँ लगता है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी बिहार। जो बिहार राज्य है यहाँ पे भारत का सबसे बड़ा पशुओं का मेला लगता है। ठीक है, तो नेक्स्ट वन देखते हैं क्या है नंबर टू। नंबर टू है हमारा यहाँ पे वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी है? तो वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा कितनी होती है? तो ऑप्शन देखते हैं, ए है टू परसेंट, बी है थ्री परसेंट एंड सी है zero point three percent and D है जीरो पॉइंट जीरो थ्री परसेंट। तो जिस किसी को इसका आंसर पता है कमेंट में बताता रहे। इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी zero point zero three percent. ठीक है, ऑप्शन नंबर डी क्या है, जीरो पॉइंट जीरो थ्री परसेंट हमारे वायुमंडल में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा प्रेजेंट है। ठीक है, नेक्स्ट वन देखते हैं क्या है नंबर थ्री, अड़तीसवीं पैरेलल रेखा किन दो देशों को बांटती है? तो जो ये रेखा है किन दो देशों को बांटती है? तो ऑप्शन देखते हैं, ए है उत्तर कोरिया एंड दक्षिण कोरिया एंड बी है उत्तर कोरिया और अमेरिका को एंड सी है अमेरिका और मैक्सिको को एंड डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर क्या होगा कमेंट में बताएं। इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर ए, उत्तर कोरिया और दक्षिण कोरिया को जो ये पैरेलल रेखा है इन दो देशों को बांटती है। ठीक है, नेक्स्ट वन देखते हैं क्या है नंबर फोर, त्रिपिटक जो बौद्ध धर्म का प्रसिद्ध ग्रंथ है या किस भाषा में लिखा गया है? तो जो ये हमारा बौद्ध धर्म का प्रसिद्ध ग्रंथ है त्रिपिटक, ये किस भाषा में लिखा गया है? तो इसके ऑप्शन देखते हैं क्या है। ऑप्शन ए है ब्राह्मी एंड ऑप्शन बी है ग्रीक एंड ऑप्शन सी है पाली, ऑप्शन डी है संस्कृत। तो किस भाषा में यह ग्रंथ लिखा गया है जो बौद्ध धर्म का सबसे प्रसिद्ध ग्रंथ है? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी पाली। जो पाली भाषा है इस भाषा में ये बौद्ध धर्म का प्रसिद्ध ग्रंथ लिखा गया है। ठीक है, नेक्स्ट वन देखते हैं क्या है नंबर फाइव, किस मौर्य शासक के शासनकाल में तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था? तो किस मौर्य शासक के काल में तृतीय बौद्ध संगीति का आयोजन किया गया था? तो ऑप्शन ए है सम्राट अशोक, बी है चंद्रगुप्त मौर्य एंड सी है बिंदुसार एंड डी है बृहदत्त। तो फाइव सेकंड का टाइम देन आंसर इसका बताएंगे। इसका आंसर क्या होगा आंसर होगा इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए सम्राट अशोक। जो सम्राट अशोक हैं उनके शासनकाल में तृतीय बौद्ध संगीत का आयोजन किया गया था। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर ए सम्राट अशोक। नेक्स्ट वन देखते हैं क्या है नंबर सिक्स, प्रसिद्ध ग्रंथ अष्टाध्यायी की रचना किसने की? तो जो हमारा प्रसिद्ध ग्रंथ है अष्टाध्यायी, इसकी रचना किसने की? तो राइट आंसर इसका क्या होगा, पहले इसके ऑप्शन देखते हैं। ऑप्शन ए है महर्षि वाल्मीकि एंड बी है महर्षि वेद व्यास एंड ऑप्शन सी है महर्षि पाणिनि एंड ऑप्शन डी है मेगस्थनीज। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी यहाँ पे महर्षि पाणिनि। जो महर्षि पाणिनि हैं इन्होंने अष्टाध्यायी ग्रंथ की रचना की। ठीक है, नेक्स्ट वन देखते हैं क्या है नंबर सेवन, अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कितने द्वीप मौजूद हैं? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में कितने द्वीप हैं? ऑप्शन ए है दो सौ तेईस एंड ऑप्शन बी है तीन सौ चौबीस, ऑप्शन सी है तीन सौ सत्तर एंड ऑप्शन डी है चार सौ पैंतालीस। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा हमारा ऑप्शन नंबर बी तीन सौ चौबीस। ठीक है, जो अंडमान निकोबार द्वीप समूह है हमारा, इसमें कितने द्वीप हैं? तो द्वीप हमारे कितने हैं यहाँ पे? तीन सौ चौबीस द्वीप स्थित हैं। कहाँ पे? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। ठीक है, नेक्स्ट वन देखते हैं क्या है नंबर एट क्या होगा यहाँ पे, संसद के दो सत्रों के बीच अधिकतम अवधि कितनी हो सकती है? तो कितनी अवधि हो सकती है संसद के दो सत्रों के बीच, यानी कि जो संसद के दो सत्र होने चाहिए उनके बीच अधिकतम अवधि कितनी हो सकती है? तो ऑप्शन ए है तीन माह, ऑप्शन बी है सिक्स माह एंड ऑप्शन डी है नाइन माह एंड लास्ट वन है बारह माह। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर इसका होगा सिक्स माह, यानी कि सिक्स मंथ, छः महीने के अंदर जो संसद के दो सत्र होते हैं इनके बीच संसद के अधिकतम अवधि होनी चाहिए। ठीक है, यानी कि इसके अंदर संसद के सत्रों का जो अवधि है इससे ज़्यादा नहीं होनी चाहिए। ठीक है, नेक्स्ट वन देखते हैं क्या है नंबर नाइन। नंबर नाइन है ग्रंथ संहार, कुमार संभव तथा रघुवंशम किसकी रचनाएं हैं? ये तीन रचनाएं हैं, संत संहार, कुमार संभव एंड रघुवंशम, ये तीन रचनाएं किसकी हैं? तो ऑप्शन देखते हैं, ए है कालिदास, बी है वेद व्यास एंड सी है तुलसीदास एंड डी है रविंद्रनाथ टैगोर। तो ये किसकी रचनाएं हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए कालिदास। एक कालिदास की रचनाएं हैं तीनों, आप ये संत श्रृंगार, कुमार संभव एंड रघुवंशम, तीनों किसकी रचनाएं हैं? कालिदास की। नेक्स्ट वन देखते हैं क्या है नंबर टेन, महाबलीपुरम के रथ का निर्माण, जो मंदिर है इसके रथ का निर्माण किस पल्लव शासक ने करवाया था? तो महाबलीपुरम के रथ मंदिर का निर्माण किस शासक ने करवाया था? ए है नरसिंह वर्मन एंड बी है महेंद्र वर्मन एंड सी है नंद वर्मन एंड डी है सिंह विष्णु। तो इसका राइट आंसर क्या होगा कमेंट में बताएं सभी लोग। इसका राइट आंसर होगा option number A Narasimha Varman. ठीक है, जो नरसिंह वर्मन थे इन्होंने महाबलीपुरम के रथ का मंदिर का जो रथ है इसका निर्माण करवाया था। नेक्स्ट वन देखते हैं क्या है इलेवन नंबर, जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान किस राज्य में स्थित है? तो यह राष्ट्रीय उद्यान भारत के किस राज्य में है? ऑप्शन देखते हैं, ए है उत्तर प्रदेश, बी है उत्तराखंड एंड सी है असम एंड डी है राजस्थान। तो हमारा जो जिम कॉर्बेट राष्ट्रीय उद्यान है ये कहाँ स्थित है? ऑप्शन का सही होगा ऑप्शन नंबर बी उत्तराखंड। ठीक है, जो उत्तर प्रदेश का पड़ोसी क्या है?
प्रदेश है उत्तराखंड, इसी में क्या स्थित है? जिम कार्बेट राष्ट्रीय उद्यान स्थित है। ठीक है, नेक्स्ट वन देखते हैं ट्वेल्व नंबर, खजुराहो के मंदिर का निर्माण किस वंश के शासकों ने करवाया था? तो किस वंश के शासकों ने खजुराहो मंदिर का निर्माण करवाया था? तो ए है मौर्य वंश, बी है चंदेल वंश एंड सी है पल्लव वंश एंड डी है चौहान वंश। तो इसका राइट आंसर क्या होगा? इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे चंदेल वंश। जो चंदेल वंश के शासक थे इन्होंने खजुराहो के मंदिर का निर्माण करवाया था। ठीक है, तो नेक्स्ट देखते हैं क्या है thirteen number, birdie eagle bogey par tee hole, ये किन मतलब किन वन शब्दों का संबंधित है। ठीक है, तो यानी कि इसमें क्या कहा गया है कि जो बर्डी है, ईगल है, बोगी है, पार है, टी है, होल है, तो ये सब शब्द किस खेल से संबंध हैं? तो किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन ए है क्रिकेट, बी है फुटबॉल एंड सी है गोल्फ एंड डी है पोलो। तो इसका राइट आंसर सभी लोग बताएं कि ये सब किस खेल से संबंधित हैं। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी गोल्फ, यानी कि गोल्फ खेल में ये सारे शब्द उपयोग किए जाते हैं, birdie, eagle, bogey, par, tee, hole in one, इतने शब्द। ठीक है, नेक्स्ट वन देखते हैं फोर्टीन नंबर, घना पक्षी विहार किस राज्य में स्थित है? तो भारत के किस राज्य में घना पक्षी विहार स्थित है? तो ऑप्शन ए है उत्तर प्रदेश, बी है बिहार एंड सी है मध्य प्रदेश एंड डी है राजस्थान। तो जो घना पक्षी विहार है वह भारत के राजस्थान राज्य में स्थित है। कौन से राज्य में? राजस्थान में। ठीक है, राजस्थान राज्य में क्या स्थित है? घना पक्षी विहार। ठीक है, नेक्स्ट वन देखते हैं फिफ्टीन नंबर क्या है, महमूद गजनवी ने सोमनाथ मंदिर को कब लूटा था? तो जो महमूद गजनवी है इसने सोमनाथ मंदिर को कब लूटा था? तो ऑप्शन ए है नौ सौ पच्चीस ईस्वी में, बी है एक हज़ार चौदह ईस्वी में, सी है एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में एंड डी है एक हज़ार पैंतालीस ईस्वी में। तो मोहम्मद गजनवी ने जो सोमनाथ मंदिर कई बार आक्रमण किया, लेकिन लूटा कब था इसने? लूटा था। तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में। एक हज़ार पच्चीस ईस्वी में जो मोहम्मद गजनवी है इसने किसको लूटा था? सोमनाथ मंदिर को लूटा था। ठीक है, नेक्स्ट वन देखते हैं सिक्सटीन नंबर, असम राज्य का कौन सा अभ्यारण्य एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है? यानी कि कौन सा अभ्यारण्य एक असम में है जो एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है? तो ऑप्शन ए है काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान असम एंड बी है मानस राष्ट्रीय उद्यान एंड सी है ओरंग राष्ट्रीय उद्यान एंड डी है देहिंग पटकाई राष्ट्रीय उद्यान। तो एक सींग वाले गैंडे के लिए कौन सा राष्ट्रीय उद्यान असम में है? तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर एक काजीरंगा नेशनल पार्क, यानी काजीरंगा राष्ट्रीय उद्यान, काजीरंगा नेशनल पार्क जो तुम्हारा है ये कहाँ है? असम में है। किसके लिए प्रसिद्ध है? एक सींग वाले गैंडे के लिए प्रसिद्ध है। ठीक है, ये प्रीवियस ईयर में पूछा गया क्वेश्चन भी है आपका RRBGROUP D में। ठीक है, तो नेक्स्ट देखते हैं सिक्सटीन नंबर क्या है, सॉरी सेवनटीन नंबर, ओलंपिक खेलों में हॉकी को किस वर्ष शामिल किया गया? यानी कि जो हॉकी पहले राष्ट्रीय खेल था इसके इसे हम ओलंपिक खेलों में मतलब हमारे कब शामिल हुआ? तो इसका ऑप्शन देखते हैं, ए है उन्नीस सौ पंद्रह, बी है अट्ठारह एंड सी है उन्नीस सौ अट्ठाईस एंड डी है उन्नीस सौ पैंतालीस। तो किस वर्ष में जो हॉकी है इसे ओलंपिक खेलों में शामिल किया गया? तो राइट आंसर इसका क्या है? ऑप्शन नंबर सी 1928, यानी कि उन्नीस सौ अट्ठाईस, उन्नीस सौ अट्ठाईस में जो ओलंपिक खेल में हॉकी को शामिल किया गया। ठीक है, नेक्स्ट वन देखते हैं क्या है एटीन नंबर। एटीन नंबर है राष्ट्रीय कैडेट कोर की स्थापना किस वर्ष हुई? तो राष्ट्रीय कैडेट कोर की स्थापना किस वर्ष हुई? तो ऑप्शन ए तुम्हारा है उन्नीस सौ अड़तालीस एंड बी है उन्नीस सौ बावन एंड सी है उन्नीस सौ छप्पन एंड डी है उन्नीस सौ अट्ठावन। तो किस वर्ष राष्ट्रीय कैडेट कोर की स्थापना हुई? तो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर ए उन्नीस सौ अड़तालीस। उन्नीस सौ अड़तालीस में हमारी क्या हुई? राष्ट्रीय कैडेट कोर की स्थापना हुई। ठीक है, नेक्स्ट वन देखते हैं क्या है नाइनटीन नंबर, चंद्रमा की पृथ्वी से दूरी लगभग कितनी है? तो चंद्रमा से पृथ्वी की लगभग कितनी दूरी है? तो ऑप्शन देखते हैं, ऑप्शन ए है तीन लाख किलोमीटर, बी है तीन लाख पचास हज़ार किलोमीटर एंड सी है तीन लाख पचासी हज़ार किलोमीटर एंड डी है तीन लाख पंचानवे हज़ार किलोमीटर। तो इसका राइट आंसर क्या होगा देखते हैं, सभी लोग बताएं। राइट आंसर इसका होगा ऑप्शन नंबर सी तीन लाख पचासी हज़ार किलोमीटर। ठीक है, तो लास्ट वन देखते हैं क्या है, भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? तो कितनी हैं? ऑप्शन ए है बारह, बी है पंद्रह एंड सी है अट्ठारह एंड डी है बीस। तो भारतीय संविधान में कुल कितनी अनुसूचियां हैं? तो इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए बारह। भारतीय संविधान में कुल बारह अनुसूचियां अवेलेबल हैं। ठीक है, तो ये थे आज के हमारे सीरीज के आगे के ट्वेंटी क्वेश्चंस। जो चैनल पर नया सब्सक्राइब करें, बेल आइकन प्रेस करें और वीडियो को शेयर करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।